दोस्तों पोस्चर नमबर 20 में कह रहा है किसार कि अगर सारे पेरामीटर को कॉंस्टेंट करें और विलॉस्टी या प्रोजेक्ट टाइल को 2% इंक्रीज कर दें तो क्या होगा क्या होगा कितना पर्सेंट चेंज होगा मैक्समाम हाइट में तो आपने का ठीक है सर हाइट बराबर हमको मालूम है U स्क्वायर साइन तु स्क्वायर ठीटा अपां टू जी जब भी percentage कहरा है केवल जो है U में change करना है बाकी parameter सेम है यानि ठीटा आपका सेम है G constant उसमें change आप करनी सकते है तो आपने का अगर हम U में 2% increase कर दें तो ऐसे सूर्टेहाल में क्या होगा H कितना percent बढ़ जाएगा तो आपको कुछ नहीं करना है इसमें percentage वाला ही लगाना है तो आपने का Sir ऐसे सूर्टेहाल में हम जानते हैं इसको differentiate किया जाता है कि change इतना into 100% यह आपका constant हो गया इससे मतलम नहीं तो इसको differentiate कर दीजे और आप जानते हैं कि जो 2% का increase किया गया है यानि कि यह बराबर आपके 2% है तो आप कह सकते हैं कि जो height है उसमें 4% का इजाफा होगा U is directly proportional था तो increase हो गया तो अगर 2% का change आएगा velocity के अंदर तो height के अंदर जो है वो 4% का change होगा कि यह बराबर आपके